बिलीव मी यह ओर्जिन मूवी से डिफरेंट है हेलो एबरीबन मेरा नाम है प्रांशो एसौल और आप देख रहे हैं पीजे एक्स्प्लेइन आरन मैन के एक से तीन पार्ट आ गये हैं मगर उसकी ओर्जिन के बारे में हमने बिल्कुल पता नहीं किया है और जैसे कि यह एक कॉमिक बुक केरेक्टर है इसकी कई सारी ओर्जिन्स और अलग-अलग वर्जिन्स हैं लेकिन मैं आपको सबसे ओरिजिनल बेसिक स्टोरी लाइन के बारे में एक्स्प्रेंट करूंगा तो चलिए शुरू करते हैं आइरन मैन को सबसे पहले टेल्स ऑफ सस्पेंस नमबर 39 येर्स 1963 में देखा गया था जैसे कि हमें इस बात का संग्यान है कि टोनी स्टार्क यानी आइरन मैन बनने से पहले वे एक बिलियनर बिजनसमैन है जो अपने लाइफ में अलमूस्स सभी चीज़ों में सक्सेस्फुल है टोनी स्टार्क के फादर का नाम हावर्ट स्टार्क है और इनको हमने कैप्टन अमेरिका वन में देखा ही है हावर्ट स्टार्क एक सक्सेस्फुल अंट्रपनर एक साइन्टेस्ट और स्टार्क इंडस्ट्रीज के मालिक भी है और उनका बेटा यानि टोनी स्टार्क उनके विरासत का मालिक है और गौर करने वाली बात है कि वो एक पॉपलर प्ले बॉई भी है जब टोनी अपने वेपन्स के साथ वियतनाम में यूस गोवर्मेंट की आर्मी को हेल्प कर रहा था तब अचानक टोनी एक बूबी ट्रैप में फस के घायल हो पड़ता है टोनी को वहाँ के कुछ लोग बंदी बना लेते हैं अब वो लोग वियतनामीज गुरिलास हैं और इनका लीडर वैंग्चू है टोनी को पकड़ने के बाद वांग उसके चेस्ट पे एक मैगनेटिक मशीन लगा देता है जिसे आज के प्रेजिट टाइम में हम उसे आख रियाक्टर के नाम से भी जानते हैं जो कि उसके हर्ट से सिर्फ एक इंच की दूरी पे थी और ऐसा करते हुए वांग टोनी को एक सूपर वेपन बनाने का ओर्डर देता है हर्ट सर्जरी को ठीक करने के बदले में और कॉमिक्स में आगे चलते हलते टोनी को जो सप्लाइज मिलते थे वेपन बनाने के लिए टोनी अपने हर्ट के लिए एक मैगनेटिक डिवाइस बनाई जो उसके हर्ट से शार्फुल और मैगट्स को दूर रखके उसे जिन्दा रखता था और जहां पर टोनी किटनाप थे उनके पास एक फैलो एसिस्टेंट भी था और उस फैलो एसिस्टेंट का नाम प्रोफेसर येंसन था और वो दोनों मिलके एक मेटल का आर्मर सूट को तयार करने लगे जो टोनी को वहाँ से भागने में मदद करेगा लेकिन सूट पूरा कंप्लीट होने से पहले प्रोफेसर येंसन को अपने आपको सैक्रिफाइस करना पड़ा सूट को पावर अप करते समय और टोनी को कुछ और टाइम मिल जाया वहां से भागने के लिए और आखिर में टोनी ने वही मैगनेटिक डिवाइस यानी आख र लेकिन ये आरेन मैन सूट बहुत रफ था लेकिन हम इसके फैन नहीं इसके बाद के आने वाले सारे सूट के फैन हैं और आगे की कॉमिक्स में यानी आरेन मैन मार्क टू का सूट सबसे पहले टेल्स आफ सस्पेंस नमबर फोटी एट में नजर आया था कॉमिक में मिस्टर डॉल से हारने के बाद और आलमोस्ट मरने से बचने के बाद स्टाक को समझ में आ गया कि अब उसे अपना सूट और हलका और एफिशिंट बनाना पड़ेगा नए सूट को बनाने के बाद टोनी ने नए सूट से मिस्टर डॉल को हरा दिया मारा नहीं सिर्फ हरा दिया Iron Man को अपनी खुद की कॉमिक सिरीज 1968 में मिली The Invincible Iron Man नाम से इस सिरीज के पहले इशू में Iron Man की ओरजिन स्टोरी ब्रीफ में एक्स्प्लेंड की गई थी कि टोनी स्टाग्मियत नाम कैसे पहुचा उसे किडनाइप कैसे किया गया वहाँ से वो भागा कैसे सूट बना के वगएरा वगएरा और आगे चलते अलते Iron Man Avengers के founder member में से एक भी बन जाता है फिर जब टोनी को पता चलता है हलक अपना mindset भूल के हर जगां तबाई मचा रहा है तब Iron Man aka Tony Stark recite करता है कि अब Iron Man ही हलक को रोग सकता है और फिर एक बहुत ही जबरदस fight होती है Iron Man or Hulk के बीच में फिर आगे चलते अलती थोर उन दोनों fight के बीच में आ जाता है और दोनों के explain करता है especially Iron Man को क्योंकि वही बात समझ पाएंगे कि लोकी ने हलक को गुमरा यानी बैक आया है और फिर सब एक टीम बनकर लोकी को हरा देते हैं मारते नहीं सिर्फ हरा देते हैं और उस टीम के मेंबर्स रहते हैं Iron Man, हलक, थौर, एंट मैन और वास मेंबर्स रहते हैं और ये नई टीम मिलके Avengers कहलाती है और जैसे कि Iron Man इतने popular story है तो हर साल के दोरान में Iron Man के suit में abilities अपडेट होती रहती हैं और उसमें से कुछ बहुती बड़े achievements हैं जो हाल ही में नजर आए हैं टोनी अपनी दिमाग और पैसो से कुछ और भी बहतरूई suits बना रहा है और हर एक suit किसी special situation से निपटने के लिए है और अब टोनी की suits की power उसके herd से नहीं बलकि हर एक अलग suit के लिए अलग arc reactor भी है suits में modifications और tech updates के साथ टोनी अपने suits में weapons upgrades भी करता है और वो सारे weapons उसके company stock industries के थूँ आते हैं टोनी के कुछ बहुती बड़े changes की बात करें तो आगे की comics में चलते हैं टोनी के अंदर extremist virus आयाता है और आप लोगों को बताना चाहूंगा कि extremist virus टोनी को और भी ज़्यादा powers देता है और टोनी वो सारे powers अपने suit में भी इस्तमाल करता है जो कि सिर्फ उसके brain से control हो सकती है टोनी के पास ये extremist virus आगे की issues में खतम हो जाते है और वो फिर से normal human मन जाता है और जैसे कि ये एक fictional character है इसके कई सारी universe और storylines है मगर कोई भी ultimate storyline नहीं है और यहां New York में Iron Man को चिट्टारी alien species को खतम करते हुए दिखाया गया है और comic में फिर से इसी position में Tony को एक billionaire businessman और एक popular playboy की तोर पे दिखाया गया है और यहां पे Tony को अपने ही powers और abilities पे डाउट होता है एक Iron Man होने के नाते है Comics के साथ साथ Iron Man TVs और media में भी popular रहा है 1966 में Iron Man की खुद की animated series लाँच हुई Marvel Super Heroes के नाम से और हल ही में The Avengers Smartiest Hero में Iron Man Avengers टीम का एक lead characters में से एक है और Iron Man दुनिया भर में popular तब हुआ जब Robert Downey Jr. as Iron Man movie में feature किये और मेरे ख्याल से यह actor इस character के लिए बिलकुल best है तो क्या आप Iron Man के fan है I am Iron Man और और भी ऐसे origin stories, breakdown, history और और भी ऐसे contents के लिए प्लीज इस channel को like और subscribe कीजिए PJ Explained PJ Explained